शुन्य और एक की भूमिका जहां हमने एक परिमय संख्या में शुन्य का योग किया है आपने क्या ध्यान दिया? जब हम किसी परिमय संख्या से शुन्य का योग करते हैं तो योगफल, सदैव वही परिमय संख्या होती है इसलिए शूने को परिमय संख्याओं का योज्य तस्समक कहते हैं अब एक परिमय संख्या से एक का गुणन करिए आपने क्या धियान दिया? जब हम किसी परिमय संख्या का गुणन एक से करते हैं तो गुणन फल वही परिमय संख्या होती है इसलिए एको परिमे संख्याओं का गुणनात्मत तस्समक कहते हैं